आज का पज्चान आज माग कृष्ण पक्ष की दश्मी तिथी और मंगलवार का दिन है। दश्मी तिथी आज शाम 6 बचकर 5 मिनट तक रहेगी। आज सुभा 8 बचकर 35 मिनट तक शूल योग रहेगा। साथ ही आज शाम 6 बचकर 46 मिनट तक विशाखा नक्षत्र रहेगा। इसके अलावा आज पाताल लोग की भद्रा रहेगी और आज शनीदेव कुंभ राशी में प्रवेश करेंगे। शुब मुहूर्थ दश्मी तिथी आज शाम 6 बचकर 5 मिनट तक रहेगी। शूल योगा आज सुभा 8 बचकर 35 मिनट तक रहेगा। विशाखा नक्षत्र आज शाम 6 बचकर 46 मिनट तक रहेगा। सूरियोध्य सूरियास्त का समय आज सूरियोध्य सुभा 7 बचकर 14 मिनट पर होगा। तथा सूरियास्त शाम 5 बचकर 45 मिनट पर होगा। आज का राशिफल, मेश राशी आज का दिन आपके लिए अत्यधिक खर्चा भरा रहेगा आई कम होगी जिसके कारण आप परेशान रहेंगे और आज आपको अपनी संतान की संदती की ओर भी ध्यान देना होगा नहीं तो वह किसी गलत संदती में फन सकते हैं प्रेम जीवन जी रहे लोगों को आज कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है यदि आप किसी नई प्रॉपर्टी में निवेश करना चाते हैं तो कुछ समाय के लिए रुख जाए व्रिश राशी आज यदि आप अपने कार्यक शेत्र में बदलाव करने की सोच रही हैं तो वहाँ आपके लिए बहतर रहेगा इसके बाद आपको काफी समस्याओं से भी मुक्ती मिलेगी यदि आपके पिताजी को कोई स्वास्य संबंदित समस्या चल रही थी तो आज उनके कश्टों में वृद्धी हो सकती है जिसके कारण आप परेशान भी रहेंगे विद्यार्थियों को एकाग्र होकर पढ़ाई में लगना होगा और अपने लक्ष को पाना होगा मिथुन राशी आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा आज आप अपनी उमीद से ज्यादा धन काम आएंगे जिसके कारण आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा लेकिन उसमें भी आपको ध्यान देना होगा क्योंकि आपके शत्रू आपकी तरक की देखकर परेशान होंगे और आपके बनते हुए कामों को भी बिगाडने की पूरी कोशिश करेंगे जिससे आपको सावधान रहना होगा करक राशी आज का दिन आपके लिए सावान्य रहने वाला है आज आपको किसी यात्रा पर जाना पड़े तो बहुत ही सावधानी से जाएं क्योंकि इसमें आपके वाहन के दुरगटना होने का भय बना हुआ है जिसके कारण आपका धन खर्च बढ़ सकता है जीवन साथी से भी यदी आज आप किसी विशेश मुद्दे पर बातचीत करें तो उसमें अपनी वानी की मधुरता को बनाए रखें नहीं तो कोई वाद विवाद पनप सकता है सिंग राशी आज का दिन आपके लिए निश्चित रूप से फलदायक रहेगा व्यापारी यदी आज किसी नए साजहिदार को अपने साथ लाना चाहते हैं तो उन्हें उस पर कड़ी नजर रखनी होगी नहीं तो वहाँ उन्हें धोका दे सकते हैं जो लोग सटे बाजी में निवेश करते हैं उन्हें ज्यादा निवेश करने से बचना होगा। संतान को यदि आज आज आप किसी नए व्यवसाय को कराएंगे तो वहां उनके लिए उत्तम रहेगा। कन्या राशी आज का दिन विद्यार्थियों के लिए उत्तम रहने वाला है। विद्यार्थियों में सफलता प्राप्ति के लिए आज पढ़ाई में जुटे नजर आएंगे। आज यदि पहले आपको कोई रोग परेशान कर रहा था तो आज उनसे भी आपको निजात मिल सकती है। जिसके कारण आप प्रसन्न रहेंगे वह आप अपने सभी कार्य को पूरा करते नजर आएंगे। व्यापार में भी आज आज आपको दिन भर लाप के अवसर प्राप्थ होते रहेंगे। तुला राशी आज का दिन आपके लिए उत्तम रूप से फलदायक रहेगा। प्राइवेट नौकरी में कार्यरत लोग यदि आज किसी व्यमसाय को करने की सोच रहे हैं, तो वहाँ उसके लिए भी समय निकालने में काम्याब रहेंगे, जिससे उनके आत्म विश्वास में वृद्धी होगी। आज आप हर कार्य को उत्सा से करेंगे, लेकिन आपको उसमें ध्यान देना होगा कि आप उत्सा के चक्कर में किसी गलत कार्य में हाथ ना डाले। व्रिश्चिक राशी, आज का दिन आप अपनी समस्याओं का हल ढूंदने में व्यतीत करेंगे, जिनसे आप अपनी समस्याओं से भी निजात पा सकते हैं. आज आप अपने किसी मित्र को अपने घर दावत के लिए आमंत्रित कर सकते हैं. परिवार के सभी सदस्य आज व्यस् आज आपको अपने उपर संयम करके रखना बहतर रहेगा। धनु राशी आज का दिन आपको अपने आलस्य के कारण अपने कुछ कामों को आगे के लिए बढ़ाएंगे जिनके लिए बाद में आपको परेशान होना पड़ेगा। इसलिए आज आपको कड़ी मेहन से अपने पिछले रुके हुए कार्य को भी पूरा करना होगा। जीवन साथी के साथ आज संबंध मधुर रहेंगे और संतान पक्ष की ओर से आज आपको कोई ऐसा शुक समाचार सुनने को मिल सकता है जो आपकी मान सम्मान में वृद्धी कराएगा। मकर राशी आज का दिन आपके लिए मध्यम रूप से फलदायक रहेगा। आज आप जिस भी कार्य को करेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी इसलिए आज आप वही कार्य करें जो आपको अत्यधिक प्रिय हो लेकिन उसके चक्कर में आपको अपने कुछ और आवश्यक कार्यों को पीछे के लिए नहीं तालना है नहीं तो बाद में उनके आपको परेशान होना पड़ सकता है। आज आपकी आर्थिक स्थिती सामान्य रहेगी। कुम्भ राशी आज का दिन आपके मान सम्मान में वृध्धी का दिन रहेगा। आज परिवार के छोटे सदस्य आपके लिए किसी पार्टी को प्लान करेंगे और आपके लिए कोई उ सोच समझ कर ले वह परिवार के सदस्यों की सहमती से ले। मीन राशी आपके लिए कुछ खर्चा भरा रहेगा। जिनसे आप परेशान रहेंगे। आज आपकी संतान के खर्चे बड़े हुए रहेंगे। जिनको आपको कम करने की कोशिश अवश्य करनी होगी। नहीं तो बाद में आपको पच्ताना पड़ सकता है और आज आपको अपने परिवार में व्यर्थ के खर्चा को करने से भी बचना होगा। आज आपका कोई परिजन आपको नुकसान पहुचाने की पूरी कोशिश कर सकता है जिनसे आपको सावधान रहना चाहिए।